पिन लगती है वो सेट हो जाती है और इस वाले लैपटॉप में हमारी वो पिन वाला स्पेस टूटा हुआ है, जिस वजह से ये हमारा चार्जर इंस्टॉल नहीं हो रहा है और हमारी बैटरी। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर का number 1 service centre Suraj computers. आज ही हमारे पास डेल इंस्पिरॉन 3593 मॉडल आया हुआ है। प्रॉब्लम की यदि हम बात करें तो आप देखोगे ये इस टाइप का लैपटॉप होता है। प्रॉब्लम क्या है इसमें, इसकी भैया बैटरी पे ऑन नहीं होता है। हम ऑन करते हैं तो बैटरी पे ऑन नहीं हो रहा है। हम अब इसको चार्जर पे ऑन करते हैं, चार्जर पे हमारी मशीन ऑन हो गई है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, जो हमारी बैटरी चार्ज नहीं हो रही है या बैटरी में प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है वही हम आपको बताते हैं
हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, क्योंकि इस तरह के कंटेंट हम आपके लिए बनाते रहते हैं। और अगर आपके लैपटॉप में भी इस तरह की समस्या आ रही है तो आप हमें अपने लैपटॉप की वीडियो बनाकर इंस्टाग्राम पर भेजें। हम आपको जितना संभव हो सकेगा उसका सॉल्यूशन बताएंगे और आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं, हम आपको उसका रिप्लाई करेंगे, जिससे कि आपकी समस्या का समाधान हो सके।
कि इसमें प्रॉब्लम क्या है हमारी। हमने इसमें चार्जर लगाया हुआ है, अब हम चेक करते हैं। चेक करने का इसका तरीका क्या होता है, बायोस में जाके डेल के लैपटॉप की यदि हमें बैटरी का पता करना है, बैटरी खराब है, चार्जर खराब है, किस चीज़ की प्रॉब्लम है, वो आप बायोस में जाके चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखोगे इसमें अडेप्टर not installed आ रखा है, जबकि हमने चार्जर इस पे लगाया हुआ है। यहाँ पे आप देखोगे वीडियो में तो इसमें आ रहा है adapter not installed, battery level 0%, battery का जो स्टेटस है वो आपका आइडियल है और जो बैटरी की हेल्थ है वो एक्सीलेंट है। यानी हमारी बैटरी तो ठीक है, प्रॉब्लम कुछ और है कि हमारा चार्जर इसमें इंस्टॉल नहीं हो रहा है या बैटरी आपका हमारा चार्जर इस पे प्लग इन नहीं कर रहा है, तो वो इसमें प्रॉब्लम है। यदि हम बात इसकी परफॉर्मेंस की करें मशीन की 3593 की, तो इसकी परफॉर्मेंस वाइज ये मशीन नॉर्मल काम के लिए परफेक्ट होती है। ये हार्ड डिस्क के साथ आती है, इसमें SSD का M.2 का स्लॉट होता है। यदि हम इसमें वो SSD भी लगवा लें तो ये नॉर्मल काम के लिए बिल्कुल परफेक्ट चलेगी। कर रहे थे जो ये आई है कंपनी फिटेड, वो है ये हार्ड डिस्क के साथ है, 1 TB hard disk है, 4 GB RAM है, i5 10th generation इसमें प्रोसेसर होता है। तो हम इसमें SSD लगाएंगे तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करेगी। अभी ये बहुत स्लो चलती है हार्ड डिस्क पे, वो हम आपको हर वीडियो में बताते हैं कि हार्ड डिस्क पे हमारी मशीन स्लो क्यों चलती है, क्योंकि हमारी हार्ड डिस्क की जो डाटा ट्रांसफर स्पीड होती है बहुत ही कम होती है। वो जो होती है मीडिया होता है, उसमें मीडिया घूमता है, मीडिया की RPM speed जो पहले हार्ड डिस्क आती थी उनमें 7200 RPM होती थी, जो ये आजकल की हार्ड डिस्क आ रही है 5400 RPM में आ गई, जिस वजह से हमारी स्पीड बहुत, डाटा ट्रांसफर की स्पीड बहुत कम हो जाती है। इसलिए अब आजकल के लैपटॉप में डाटा या आपकी SSD लगाना बहुत जरूरी हो गया है। SSD नहीं लगाएंगे तो क्या होता है, हमारी जो विंडो 10 होती है वो थोड़ा हैवी होती है और उसकी जो हिडन फाइल होती है बैकग्राउंड में चलती रहती है, वो बंद नहीं होती है। एक वजह ये भी होती है जो हमारी लैपटॉप की ये विंडो स्लो चलती है बिना SSD के। तो ये रही बात उसकी परफॉर्मेंस की। अब हम देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है।
प्रॉब्लम जैसा कि हमने देखा, इसमें आपको बताया है कि चार्जर लगा हुआ है और चार्जर इंस्टॉल नहीं दिखा रहा है बायोस में। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है ये मैंने देखा था शुरू में ही। इसका आप देखोगे पूरा डीसी जैक खराब हो रखा है, फिजिकली खराब हो रखा है ये डीसी जैक इसका। ये आपने देखा, मैं दूसरे डेल लैपटॉप का आपको डीसी जैक दिखा देता हूँ जो किस प्रकार का होता है। वैसे तो हम चेंज करके आपको दिखाएंगे। आप ये देखोगे ये इस प्रकार का डीसी जैक होता है, बिल्कुल परफेक्ट होता है। जहां हमारी पिन लगती है वो सेट हो जाती है और इस वाले लैपटॉप में हमारी वो पिन वाला स्पेस टूटा हुआ है, जिस वजह से ये हमारा चार्जर इंस्टॉल नहीं हो रहा है और हमारी बैटरी चार्ज नहीं हो रही है। इसी वजह से हमारी बैटरी चार्ज नहीं हो रही है, बिल्कुल जीरो चार्जिंग पे चली गई है। ये कारण इसका है कि हमारी बैटरी चार्ज क्यों नहीं हो रही है। फिर हम आपको दिखाते हैं कि इसको हम डीसी जैक को कैसे चेंज करते हैं, एसएसडी लगा के मशीन कैसा परफॉर्मेंस करती है, तो हम आपको अभी वीडियो में दिखाएंगे।
हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, क्योंकि इस तरह के कंटेंट हम आपके लिए बनाते रहते हैं। और अगर आपके लैपटॉप में भी इस तरह की समस्या आ रही है तो आप हमें अपने लैपटॉप की वीडियो बनाकर इंस्टाग्राम पर भेजें। हम आपको जितना संभव हो सकेगा उसका सॉल्यूशन बताएंगे और आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं, हम आपको उसका रिप्लाई करेंगे, जिससे कि आपकी समस्या का समाधान हो सके।